नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए इंडिया जीके के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस लेकर आया हूं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो में जो भी क्वेश्चंस सेलेक्ट किए गए हैं वो केवल डिफेंस के एग्जाम्स के मद्देनज़र रखते हुए बनाए गए हैं। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर दोस्तों आप daily current affairs, general knowledge और गवर्नमेंट जॉब अपडेट पाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत किस गोलार्ध में स्थित है? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए पूर्वी और दक्षिणी गोलार्ध में, ऑप्शन बी उत्तरी और पश्चिमी गोलार्ध में, ऑप्शन सी दक्षिणी और पूर्वी गोलार्ध में एंड ऑप्शन डी उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है ऑप्शन डी उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में भारत स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, भारत की सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग किस राज्य में स्थित है? तो भारत की जो सबसे बड़ी सुरंग है जिसका नाम है दोस्तों जवाहर सुरंग, वो किस राज्य में स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर होगा ऑप्शन सी जम्मू और कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number three, Siachen glacier Bharat के किस राज्य में स्थित है? सियाचिन ग्लेशियर है जो वो भारत के किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन हैं आपके, option A Jammu Kashmir, option B Uttar Pradesh, option C Sikkim and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर में। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा, भारत में कितने राज्य तटरेखा से लगे हैं? भारत में कितने राज्य तटरेखा से लगे हैं? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए पाँच राज्य, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी नौ एंड ऑप्शन डी बारह राज्य। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा ऑप्शन सी नौ राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहा जाता है? उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहा जाता है? ऑप्शन हैं आपके, option A Bhawar, option B Khadar, option C Doon and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है ऑप्शन ए भावर। तो दोस्तों इस वीडियो की pdf फाइल अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को भी सब्सक्राइब जरूर करें।
तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत है। ऑप्शन हैं आपके ऑप्शन ए हिमालय पर्वत, ऑप्शन बी मैकाल पर्वत, option C Nilgiri and option D होगा आपका अरावली। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन ए हिमालय पर्वत। भारत की उत्तरी सीमा पर जो पर्वत स्थित है उसका नाम है हिमालय पर्वत। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत के किस प्रदेश की सीमाएं तीन देशों क्रमशः नेपाल, भूटान एवं चीन से मिलती है? तो भारत का ऐसा कौन सा प्रदेश है जिसकी सीमाएं तीन देशों नेपाल, भूटान और चीन से मिलती है? ऑप्शन हैं आपके option A Meghalaya, option B Arunachal Pradesh, option C Paschim Bengal and option D Sikkim. तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है option D Sikkim. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। ऑप्शन हैं आपके option A Kanchenjunga, option B होगा आपका दोस्तों नंदा देवी, ऑप्शन सी होगा आपका Godwin Austen K two and option D है आपका इनमें से कोई नहीं। तो जो भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है उसका नाम है दोस्तों गॉडविन ऑस्टिन के टू। तो वर्ल्ड का जो सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है उसके लिए एवरेस्ट बोलते हैं। तो और जो भारत का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है उसको हम गॉडविन ऑस्टिन के टू बोलते हैं। इसका पूरा नाम है Godwin Austen K two. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है? भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है? ऑप्शन हैं आपके option A Himalaya, option B Aravalli, option C Sahyadri and option D Satpura. तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है option A Himalaya. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक राज्य में फैली हुई है? ऑप्शन हैं आपके option A Ajanta, option B Aravalli, option C Satpura and option D होगा आपका दोस्तों इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर है ऑप्शन ए अजंता। तो ये थे हमारे आज के दस क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल ShivaOnlineClasses को भी सब्सक्राइब जरूर करें। तो thank you for watching दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।